दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं पीआई इंडस्ट्रीज़ स्टॉक के बारे में। तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट की। अगर मैं बात करता हूं, यहां पर 3585 पर ट्रेड करता हुआ स्टॉक नज़र आ रहा है। कोई बड़ी तेज़ी स्टॉक ने बनाकर नहीं दिखाई है। थ्री आवर चार्ट की अगर मैं बात करूं, यहां पर गिरावट का सिलसिला स्टॉक में अभी भी जारी है और अगर यही गिरावट जारी रहती है, नीचे की तरफ 3400 रुपीज़ का एक सपोर्ट लगाकर चल सकते हैं। अगर इस सपोर्ट लेवल को भी ब्रेक करके स्टॉक नीचे जाता है और निचले लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, तो सपोर्ट का पूरा ध्यान रखें, स्टॉप लॉसेस लगाकर चल सकते हैं। बात करें टारगेट्स की, यहाँ से तेज़ी बनती है, रिकवरी हमें देखने को मिलती है, तो आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में जो टारगेट स्टॉक अचीव करेगा वो हैं 3700, 3800 तक के टारगेट भी पीआई इंडस्ट्रीज़ अचीव कर सकता है। तो अगर आपके पोर्टफोलियो में स्टॉक शामिल है, कंटिन्यू होल्ड करें, लेकिन यहाँ पर फ्रेश बाइंग को अभी अवॉइड करें। वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी अपनाकर चल सकते हैं। जैसे ही बाइंग का शानदार मौका बनेगा, हम एक वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है पीआई इंडस्ट्रीज़ में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।